नमस्कार आप देख नहें हैं टुड़े 24 यो जर्वेमु आपकी साथ साक्षी निर्मान आईए शुरुवात करते हैं आज की कुछ बड़ी खब्रों से सलेंपूर सांसद रविंद्र कुश्वाहा ने बुद्वार को सदन में बोलती हुए कहा कि संसदी निर्वाचन शेत्र सलेंपूर के सिकंदरपूर विधान सभा में 106 एकड़ में नर्मारधिन स्पोर्ट्स कॉलेज जो देश के पूर प्रधान मंत्री चंदर शेखर जी के नाम पर है यह प्रवांचल में खेल ग्राउंड के रूप में यह सबसे बड़ा मैदान है जो सिकंदर पूर तहसील बल्या के पूर ग्राम में इसी थे जहां राजी सरकार के वारा बॉंट्री वाल का कारिप पूर्ण कर लिया गया है आज पूरे देश में खिलों इंडिय शेत्र के प्रतिभाश्चाली वाउं देश के लिए खिलने का मौका मिले इसके लिए उप्रोक्त भूमी पर खेलों इंडिया के अंत्रगत सिंथेटिक एथलेटिक्स ट्रैक बहुत देश्य हॉल तरन ताल फुटबॉल ग्राउंड क्रिकेट ग्राउंड आधिका निर्मार सलेमपूर के सिकंदरपूर विधान सभा में 106 एकर में निर्मारधीन स्पोर्ट्स कालेज जो देश के पूर प्रधान मंत्री चंसेकर जी के नाम पर है या पुरवांचल में खेल ग्राउंड के रूप में सबसे बड़ा मैदान है जो सिकंदरपूर तसीर बलियां के पू करा दिया गया है महोदय आज पूरे देश में खेलों इंडिया के अंतरगत गाउं देहात छोटे सारों में स्पोर्ट्स कालेज बिक्सित किये जा रहे हैं इसके परड़ाम स्वरूप देश के गाउं देहात में निकलकर युवा खिलाडी देश का नाम उंचा कर रहे हैं देश के लिए मेडल जीत रहे हैं महोदय खेलों में गाउं के युवा खिलाडियों की भागिदारी बढ़ाने के साथ मेरे संसी चेत्र के परतिभासाली युवाओं को देश के लिए खेलने का मौका मिले इसके लिए उपरोग भूम पर खेलो इंडिया के अंतरगत सिंथे कि मेरे संदीच सलेमपूर के सिकंदर पूर तासिल के अंतरगत चंसेखर अस्पोर्स कालेज पूर बलिया में खेलों इंडिया प्रोग्राम के तहट आधुनिक खेल संसादनों से विक्सित करने की किरपा करें जिसे हमारे माननी प्रधान मंतरी जी का सपना है कि देश की युवा सक्ति को खेलों की और उन्मुक कर उन्हें उतक्रिष्ट खिलारी बनाया जा सके ताकि वो राष्टी अंतराष्टी और बावस्विक प्रतरदाओं में देश का नाम रोशन कर सके धन्यवाद झाल